स्वस्थता का राज मजबूत दिल के साथ जानिये स्वस्थ रिदय रखने के लिए उपियोगी तरीके और बचाव भारत के सूप्रसिद्ध और इंदौर के जानिमाने रिदय रोग विशिशग्यों से डॉक्टर एडी भटनागर आपको जानना चाहिए कि हिदय रोग खास्ता और से धमनी संबंदित रोग भारत में बढ़ रहे हैं और इस करण अपने रिस्ट फेक्टर को पैचानने के बाद में उनको कंट्रोल भी करिए जैसे कि आपको धुमरपान बंद करना होगा अपना नियमित अहार खाना होगा आ अपना कॉलेस्टरोल को कंट्रोल करना होगा यारी आपको डायबिटी इस है उसको भी कंट्रोल करना होगा और अपना वजन को बराबर अपने हuciónप के हिसाब से मेंटीन करना होगा डॉक्टर की रोशन राव आप अपना ब्लड प्रिशर नियमेट रूप से चेक करवाएं और वो चेक कराने के बाद जब आपको पता चलता है कि आप बॉर्डर लाइन में है, स्टेज बन हाइपटेंशन में है या हाइपटेंशन, प्री हाइपटेंशन है यह अलग-अलग स्टेजेज होते हैं हाइपटेंशन के तो आप अपनी जो जीवन शहली है उसको बदले आप जो डॉक्टर ने प्रिस्राइब करी है, वो दवाई है नियमेट रूप से लें तो ब्लड पिशर को और कंट्रोल रेगुलर ली रखें तो मैं आप सबसे कहूंगी कि आप एक सिंपल नेमनिक याद रखें फॉर्मिला ओफ एटी तो फॉर्मिला ओफ एटी एक सिंपल नेमनिक है A, B, C, D, E A यानि कि आपका जो अब्डॉमिनल गर्थ है मोटापा 80 cm से कम रखें B, यानि कि आपका जो ब्लड प्रेशर है उसे 80 से नीचे रखें C, यानि कि आपका कोलेस्टरॉल उसकी जो वैल्यू है वो 80 से कम रखें D, यानि कि आपकी डायेट, so important है तो कोशिश करें कि कैलोरिक वैल्यू उस मील की 80 से कम हो और D से आपकी डायेटीज भी होती है तो आपकी जो फास्टिंग ब्लड शुकर है उसे 80 के आसपास रखें E, the last thing that is exercise कि हफ़ते में 80 मिनिट जरूर एक्सराइज करें आपकी स्वस्थ शरीर के लिए और डॉक्टर अनिरुद व्यास से एकशाइज में 4 चीजों को स्वस्थ रखना जरूरी है एक हे आहार तो आहार हमारा स्वस्थ हो और संयम्मित हो उसके बाद विहार मतलब exercise मतलब हमारी exercise संयमित हो संतुलिटों ना बहुत अत्यदिक ना बहुत कम उसके बाद विचार, मानसिक तनाओ ये जो चीजे हैं इस पर ध्यान देना है और चौती चीजे हैं व्यवहार मतलब आपस में हमारे मित्रों से, हमारे परिवार से, हमारा इंटरेक्शन इन चार चीजों को अगर हम सयमित और संतुलित रखेंगे तो हमारा रिदय स्वस्थ रहेगा आप पुब्लिक अवेरनेस इनिशेटिव